जहिन दोस्तों मैं डॉक्टर संग्राम पाटिल इंग्लेंड से बात कर रहा हूँ मेरे एक दोस्त ने मुझे रामदेव बाबा की एक वीडियो फॉर्वर्ड की जिसमें रामदेव बाबा योग प्रानायम सिखा रहे है और यह शायद अभी अभी रिलीज हुई वीडियो है जिसमें रामदेव बाबा oxygen cylinder, beds कम हो रहे है और इसमें जो negativity देशबर में फैलाई जा रही है तो इसके बारे में बात करते हैं तो इससे यह पता चलता है कि यह latest वीडियो है और इसमें रामदेव बाबा ने जो claim किये है यह काफी urgently address होने चाहिए क्योंकि उनसे लोगों में गलत फैमी फैल सकती है और लोगों का बड़ा नुकसान भी हो सकता है जाने भी जा सकती है तो तीन चीज़े रामदेव बाबा कहते है कि यह बेड नहीं है oxygen नहीं है समशान घाट में जगह नहीं मिल रही है यह जो सब negativity फैलाई जाए गई है यह important नहीं है यह इसकी जरुरत नहीं है यह बेवज़े है तो यह थोड़ा सा political भी मुद्दा लगता है मुझे रामदेव बाबा शायद किसी अपने political friend को बचाना चाते है किसी ally को बचाना चाते है बेड नहीं है सिलेंडर नहीं है यह बहुत serious बात है इसके बारे में आवाज उठानी ही चाहिए और मेडिया सोशल मेडिया में भी यह चर्चा चलनी चाहिए लेकिन यह political मुद्दा छोड़कर मुझे दो बड़ी महतोपूरन बाते जो रामदेव बाबा की clip आई है मेरे तक पहुची है उसमें पता चलती है रामदेव बाबा इसमें कहते है कि हमारे जो फेपड़े है इनको वो नाको को सिलेंडर कहते है और बोलते है कि कुद्रत में oxygen भरा पड़ा है तो आपको सिलेंडर की जुरुत नहीं है यह हमारे सिलेंडर है तो यह जो बात है इससे पता चलता है कि रामदेव बाबा को normal physiology जो है यह समझती नहीं है क्योंकि वो डॉक्टर है नहीं उन्होंने physiology सिखी नहीं है उनको प्रानायम योग अच्छी तरह से आते है यह body exercises होती है यह naturally हमारे जो पुरवच थे उन्होंने डून निकाले हुए एक physiotherapy के breathing exercises है जो प्रानायम है इनके बारे में मैंने खुद वीडियो बनाये है कि यह किस तरह हमारे breathing को help करते है लेकिन यह प्रानायम एक part होता है जब किसी के फेपड़ों में pneumonia आ जाता है ARDS हो जाता है उनकी oxygen level कम हो जाती है इसको hypox या कहते है तो यह type 1 respiratory failure में यह सिर्फ एक part of the strategy होता है physiotherapy यह पूरा इलाज नहीं होता है रामदेव बाबा यही गलती कर रहा है कि वो समझते है कि यह प्रानायम मतलब यह पूरी treatment होगी COVID के pneumonia की तो साथियो यह बहुत गलत चानकारी है जब normal physiology से कोई COVID जैसी बिमारी की वज़े से फेपड़ों में pneumonia आ जाता है तो physiology नार्मल नहीं रहती है उस pneumonia most लोग तो बाहर निकला जाते है लेकिन कुछ लोगों को oxygen कम हो जाता है तो ऐसे लोगों को oxygen देना पड़ता है उनका इलाज प्रानायम या बसरिका या कपालवाती नहीं होता है उनका इलाज होता है medical treatment लेना oxygen supplementary oxygen लेना ताकि जब तक वो फेपड़े recover होते है बिमारी recover हो लोगों की जान जा रही है यह हम देख रहे है तो रामदेव बाबा की यह जानकारी जो है यह बिल्कुल गलत है कि हम यह कुद्रत में सारा oxygen है यह 21% oxygen है यह कम पड़ता है फेपडों की कमी की वज़े से फेपडों की pneumonia की वज़े से इसलिए supplemental oxygen is a life saving therapy तो कोई भी इस गलत फ तो यह बिल्कुल गलत है दूसरा जो claim रामदेव बाबा करते है कि उन्होंने 70-80% oxygen जिनका कम आ गया था ऐसे लोगों को ठीक करके घर वेज़ दिया तो यह जो दावे है रामदेव बाबा काफी पहले से करते आए हैं वो तो cancer को cure करने की जो दावे वो करते है अभी अभी हाली में उन्होंने type 1 diabetes के cure के कुछ video release किये मैं उसके बारे में एक separate video करने वाला हूँ type 1 diabetes में रामदेव बाबा का जो claim है उसका scientific information देने वाला हूँ लेकिन इस मामले में जो बोले है कि 70-80% जिसका oxygen कम हो गया उनको भेज दिया घर भेज दिया ठीक करके तो साथियो यह गल काफी लेवल तक pneumonia में इन्वाल हो गया है इन लोगों को कम से कम कुछ दिन या कुछ हपते भी oxygen supplementation या उससे भी ज्यादा support लगता है जिसको हम bypap कहते है या ventilator कहते है और अलग-अलग तरीके की treatments hospital में लगती है तब इनकी जान बच जाती है अगर oxygen नहीं देते है और support नही यह बिल्कुल मत समझना की 70% और रामदेव बाबा जैसे कुछ लोगों के पास जाके हो जाएगा या योग प्रानायम से हो जाएगा योग प्रानायम ऐसे हालात में करना जान लेवा हो सकता है simple breathing exercises जो हमारे doctors बताते हैं physiotherapist बताते हैं वो करना ऐसे हालात में कोई भी योग प्रानायम करने की क्रोशिस मत करना और तीसरा जो सबसे गलत दावा रामदेव ने किया है वो यह कि उनका कहिना है कि एक घंटा भसरी का कपाल बाती करके मैंने लोगों को ठीक कर दिया तो सातियों मैं खुद कोविड के ICU में काम करता हूँ मैं कोविड खुद मुझे कोव कोविड हो गया है इचले साल मेरी वाइफ को भी हुआ था और मैं जानता हूँ जिसको कोविड एक्च्वल में लक्षन आते है उनको काफी कमजोरी आ जाती है और मेरा तो ऑक्सिजन नॉर्मल था लेकिन फिर भी मैं बेड से भी उठने को मुझे जी नहीं करता था अलाकि कि मैं इंडिपेंडन नहा लेता था अपना काम कर लेता था लेकिन तीन हपते मैं हास्पिटल में काम करने के लिए नहीं गया मेरी वाइप भी नहीं गयी तो काफी विकनेस आ गया था यह माइल्ड सिलक्षन थे और रामदय बाबाबा जिनकी बात कर रहे है उनका करा के घर वापस बेज दिया साचुरेशन नाइंटी आट करके तो यह रामदय बाबा एक तो कुछ जानते नहीं हवा में फेक रहे हैं या हम सबको बेवखुप समझते हैं सात्यों ऐसे हालात में सिंपल ब्रीधिंग एग्जरसाइज भी करना मुश्किल है तो कपाल बात दूर की बात है वसरी बात है बिल्कुल में परिए सिंपल ब्रीधिंग एक्जरसाइज जो ब्रेथ होल इन इंस्पिरेशन और श्लो एक्पिरेशन यह फिजरो तेरैपिस्ट के एडवाइज में या आपके डॉक्टर के एडवाइज में आप कर सकते हो और जब सास लेनी क कुछ ऐसी बिमारी हो गए है जिसने वो यह ऐसे जूट फेकते रहते है तो यह सारे जो ख्लेम यह छोटे सी क्लिप आई है इसमें रामदयो बाबा की यह गलत है यह वैद्नानिक आधार पर नहीं किये है यह सुडो साइंस बता रहे है गलत तरीके का साइंस पर हमारे सामने कर रहे हैं और इसमें जो थोड़ा सा पॉलिटिकल जो मोटिवेशन है रामदयो बाबा का कि यह जो आप बेड और ऑक्सिजन और समशान गाट का जो चक्कर चल रहा है यह सब जरुरत नहीं है इस सब की लेकिन यह तो ग्राउंड लेवल की रियालिटी है कि लोगों को बे इस नितिक दुलगंद रामदयो बाबा के इस मुद्दे में भी आती है साथियों यह मुद्दा बिल्कुल सब से शेयर किजिए आपके रिष्टेदार दोस्तों में शेयर किजिए ताकि लोगों को पता चले कि जब हालात गंबिर होते हैं साचुरेशन सतर असी हो जाता है तो इसमें आप oxygen, medical service, hospital में admit होना ये सब करना है ना कि बसरी का कपालवाती करना है बसरी का कपालवाती चिनको लक्षन नहीं है या कोई mild लक्षन है वो लोग ट्राय कर सकते हैं या आप जब COVID से बिमार नहीं हो तब कर सकते हो जब आपके हलात इतने गंबिर हो जाए कि saturation सत तो यह प्रानायम और योग करने का वक्त नहीं है यह मेडिकल इमर्जनसी है इसमें आप मेडिकल जानकार डॉक्टरों से ही सला ले ना कि ऐसे स्विडो साइंस फैलाने वाले बुआ बाबाहों से उनकी सुने मैं आशा करता हो कि आप मेरी बात से सहिमत हो और आप ज्यादा स ज्यादा इस वीडियो को प्लीज फैलाईए मैं डायबेटिस टाइप वन के बारे में जो बाबा का क्लेम है रामदेव का यह इसके उपर भी एक वीडियो जल्दी से जल्दी बनाऊंगा और वो भी शेर करूंगा प्लीज शेर इस वीडियो जैहिन सात्यों